बीजेपी आलाकमान ने एमसीडी चुनाव में हार के बाद दिल्ली बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Adesh Gupta ने इस्तीफा दे दिया है और इसी को लेकर बीजेपी प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर से Hindi Khabar ने बातचीत की है।
Delhi में एमसीडी चुनाव के बाद अब बीजेपी में बड़े बदलाव देखने के लिए मिल रहे हैं। काफी कितने बड़े अब चैलेंजेस हैं, किस तरीके से Delhi में अपनी राजनीति चलाएगी बीजेपी, हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं बीजेपी के प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर जी। सर, जिस तरीके से Delhi में एमसीडी चुनाव हुए, एमसीडी चुनाव में आप लोगों ने हार का सामना किया, Delhi में आप किस तरीके से बदलाव की ओर आप लोग बढ़ रहे हैं?
देखिए, Delhi में हम अच्छा काम करते रहे हैं, हमारा प्रदर्शन भी बहुत ख़राब नहीं रहा, मगर अब नई चुनौतियाँ हैं। 2024 के लिए हमें पार्टी को तैयार करना है, 2025 के लिए हमें पार्टी को तैयार करना है और अब उसी दिशा में हम काम करेंगे।
देखिए, Adesh Gupta जी ने इस्तीफा दे दिया है, सचदेवा जी को अब कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है, नया अध्यक्ष कब तक मिल जाएगा और इस इस्तीफे को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, नया अध्यक्ष कब तक मिलेगा ये राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का प्रेरोगेटिव है, उस पर मैं कोई कमेंट नहीं करूँगा। मगर अब हमारे पास हमारे नए कार्यकारी अध्यक्ष हैं और उनके मार्गदर्शन में अब पार्टी काम करेगी।
क्या कमियां रह गई थी गुप्ता जी से जो उन्होंने अपना इस्तीफे की पेशकश की, इस्तीफा स्वीकार हो गया, फिर सचदेवा जी को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया?
देखिए, आदेश जी के कार्यकाल में कोई कमी नहीं रही। पार्टी ने बहुत विपरीत परिस्थितियों में चुनाव लड़ा, सभी कार्यकर्ताओं की मेहनत से एक अच्छा प्रदर्शन भी हमने किया। हम बहुमत से थोड़ा दूर रह गए, मगर परिवर्तन होता है।
धन्यवाद। तो देखिए, आप यहाँ प्रवीण शंकर कपूर जी को सुन रहे थे। कैमरा दीपक के साथ आंचल यादव, Hindi Khabar, नई Delhi.
आरएलडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी से आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने मुलाकात की। इन दोनों नेताओं की मुलाकात Delhi में हुई। ये मुलाकात उपचुनाव के नतीजों के बाद हुई है। इस मुलाकात के दौरान आगे की रणनीति को लेकर चर्चा हुई है। देखिए, ये तस्वीरें आपके सामने हैं जहां आपको बता दें जयंत चौधरी Delhi आए और जयंत चौधरी से चंद्रशेखर आजाद मिले। तो वहीं उत्तराखंड कांग्रेस के उपाध्यक्ष धीरेन्द्र प्रताप सिंह से Hindi Khabar ने बातचीत की है, जहां पर उन्होंने धामी सरकार को आड़े हाथों लिया और कहा कि जंगली जानवरों के हमले में मरने वालों लोगों की सुरक्षा सरकार की जिम्मेदारी है। और क्या कुछ कहा, सुनिए।
उत्तराखंड में लगातार वन्य जीवों का जहां आक्रमण लगातार लोगों पर बढ़ रहा है, उसके बाद से देखिए धामी जी ने भी चिंता करते हुए मुआवजा बढ़ाया। हालांकि कांग्रेस उपाध्यक्ष धीरेन्द्र जी ने इसका विरोध करते हुए 16 तारीख को उत्तराखंड में वहां देखिए सत्याग्रह करने का एक रोड मैप बनाया है। कैसे कांग्रेस इसका विरोध कर रही है, क्योंकि मुआवजा अब देने लगी है सरकार, उसके बाद भी विरोध करे। बात करते हैं। आ, सर, आपने जो वन्य जीव लगातार आक्रमण कर रहे हैं लोगों पर, उसको लेकर देखिए धामी जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मीडिया को संबोधित करते हुए मुआवजा भी बढ़ाया है। अब किस बात का विरोध कर रही है कांग्रेस?
देखिए, जहाँ तक धामी जी की घोषणाएं हैं, मेरा तो वैसे ही आरोप है कि धामी जी घोषणा मंत्री बने हुए हैं। इन्होंने कुछ दिन पहले जब घोषणा किया था तब इन्होंने कहा था कि चार लाख से पाँच लाख रुपए मुआवजा हो जाएगा। आज तक उसका छः महीने में कोई गवर्नमेंट ऑर्डर नहीं निकला। और अभी भी जो ऑर्डर किया है, कल वन्य जीवी बोर्ड की मीटिंग थी, उसमें कहा गया कि पाँच लाख की बजाय छः लाख। जब मैंने ऐलान किया कि मैं सोलह तारीख को कोटद्वार में वीरचंद सिंह गढ़वाली जी की प्रतिमा के नीचे सत्याग्रह करूंगा, क्योंकि हमारे गढ़वाल में बहुत लोग मारे गए हैं और परसों भी हमारे एक प्रिंसिपल धर्मपाल सिंह जी जो है खदरासी के, उनको सुअरों ने हमला कर दिया है। तो तब जाके उन्होंने कल मीटिंग हड़बड़ी में करी और कहा कि छः लाख रुपए देंगे। इसका भी कोई जियो नहीं है। तो इन घोषणाओं का कोई महत्व नहीं है। मेरे विचार ये है और कांग्रेस का भी विचार ये है कि व्यक्ति की कीमत इतनी सस्ती नहीं है। जब हमारा कोई देश का सैनिक कहीं पे शहीद हो रहा है, उसे दस दस करोड़ रुपया मिल रहा है, और कोई बेचारा गांव का एक किसान मर जा रहा है, उसको छः लाख रुपए, पाँच लाख रुपए, चार लाख रुपए देकर उसकी बहुत कम कीमत लगाई जा रही है।
तो आप सत्याग्रह के द्वारा सरकार को क्या मैसेज देना चाहते
मैं तो ये चाहता हूँ कि जो हमारे यहाँ बंदर हैं, भालू हैं, सुअर हैं, गुलदार हैं, बाघ हैं, इनको एक नियंत्रण रेखा बननी चाहिए जिससे कि ये अपनी सीमाओं में रहें। हो क्या रहा है कि कोई भी व्यक्ति सड़क पर जा रहा है, उस पर सुअर हमला कर दे रहा है, उसकी मौत हो जा रही है। अभी एक हमारी बुजुर्ग महिला थी सल्ट महादेव में, वो अपने पिताजी के यहाँ मिलने जा रही थी, पचहत्तर साल की, उसको रास्ते में बाघ खा लिया और दस दिन बाद उसकी बॉडी मिली।
हैं? धन्यवाद। तो देखिए, आप यहाँ कांग्रेस के उत्तराखंड के उपाध्यक्ष को सुन रहे थे, जिनका कहना है कि अब पार्टी युवाओं को पार्टी में जगह दे रही है और उनको आगे करके जनता के लिए काम कराना चाहती है। कैमरा दीपक के साथ आंचल यादव, Hindi Khabar, नई दिल्ली।